Hello all guys, welcome to Mayur education channel. आज हम पढ़ेंगे भारत का भूगोल, जो आपके राजस्थान पुलिस भर्ती एवं Patwar भर्ती के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आज हम पढ़ेंगे भारत का भूगोल, जिसमें परिचय एवं विस्तार पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं उसका अवस्थिति एवं विस्तार। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो आइए देखते हैं भारत से कौन-कौन से छह ऐसे बड़े देश हैं जो भारत से बड़े हैं। तो उसमें पहला है रूस, कनाडा, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया। रूस, कनाडा, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया। अब हम देखते हैं भारत का क्षेत्रफल कितना है। भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ किमी है। बत्तीस सत्तासी दो सौ बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किमी है, जो विश्व के क्षेत्रफल का दो पॉइंट चार किमी है। भारत का विस्तार उत्तरी गोलार्ध में है, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट तक है। लेकिन इसका दक्षिणतम, भारत का दक्षिणतम बिंदु है वो छः डिग्री चार मिनट पर है, जिसको इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है। इसका पूर्वी देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट से और संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक है। और भारत का उत्तर से दक्षिण, भारत का उत्तर से दक्षिण विस्तार बत्तीस सौ चौबीस किलोमीटर है, जबकि पूर्व से पश्चिम उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत का दक्षिणतम बिंदु ग्रेट निकोबार में इंदिरा पॉइंट तथा उत्तरतम बिंदु पामेरियन घाट से इंदिरा कॉल है। तो हम इसमें देखते हैं कि जो इंदिरा पॉइंट है वह छः डिग्री चार मिनट पर है, लेकिन इसका जो स्थलीय विस्तार स्थलीय विस्तार है यानी मुख्य भारत भूमि का है वो आठ डिग्री चार मिनट पर है, लेकिन हमारा अंडमान निकोबार भी भारत के अंदर माना जाता है। तो अंडमान निकोबार द्वीप में जो लास्ट इंदिरा पॉइंट है वो छः डिग्री चार मिनट पर है। और इसका पूर्वोत्तम बिंदु जो अरुणाचल प्रदेश में है वलांगू में है और पश्चिमतम बिंदु कच्छ के रण में सर क्रीक है। वलांगू है अरुणाचल प्रदेश में और कच्छ के रण में है सर क्रीक जो कि गुजरात में है। ठीक है, अब हम जानते हैं कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। तो आइए देखते हैं कि ये किन किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। तो हम पढ़ते हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। ये आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये राजस्थान के बांसवाड़ा जिले से होकर भी गुजरती है। फिर हम देखते हैं कि ऐसी कौन सी राजधानी है, ऐसी कौन सी राजधानी है जो कर्क रेखा पर स्थित है। ये रा, रांची एक राजधानी है जो कि झारखंड की राजधानी रांची है, वो कर्क रेखा पर स्थित राजधानी है। अब हम देखेंगे कि इसकी स्थलीय सीमा कितनी है। तो भारत की स्थलीय सीमा पंद्रह हजार दो सौ किमी लंबी है और इस और सबसे बड़ी स्थलीय सीमा चीन के साथ लगाती है जो कि चौबीस हजार किलोमीटर है। और भारत की सबसे बड़ी सीमा लगती है वो बांग्लादेश के साथ लगती है, चार हजार छियानवे किलोमीटर है। विश्व में सबसे बड़ी स्थलीय सीमा, सॉरी विश्व की सबसे बड़ी स्थलीय सीमा है चौबीस हजार किलोमीटर जो कि चीन की है और, और भारत की है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। और भारत की सबसे बड़ी सीमा है जो बांग्लादेश के साथ लगती है चार सौ छियानवे किमी के साथ। उसके पश्चात चीन, चीन, पाकिस्तान एवं नेपाल के साथ है। और भारत की सबसे छोटी सीमा जो अफगानिस्तान से लगती है वह पी ओ के से लगती है, जो कि मतलब वास्तव में वो एक पाकिस्तान से लगा हुआ है, परंतु वास्तव में सबसे छोटी सीमा भूटान के साथ है, क्योंकि जो अफगानिस्तान से जो सीमा लग रही है वो पी ओ के है, जिस पर पाक अधिकृत कश्मीर है। भारत के मुख्य भूमि की तटरेखा है जो इकसठ सौ किलोमीटर है और द्वीपों को मिलाकर ये सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर है। और गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी है। तो भारत जैसे भारत ये इस तरह का ये बना हुआ है, तो इसमें नौ राज्य ऐसे हैं जिनकी तटरेखा लगती है।
ज, जैसे कि भारत, ये भारत का ऐसी नक्शा बना हुआ है जो दक्षिणी छोर का नक्शा बना हुआ है। इसके तट रेखा पर नौ राज्य बने हुए हैं। वो राज्य कौन से हैं? सबसे बड़ी सीमा बनाता है गुजरात, उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद गोवा, उसके बाद कर्नाटक, सॉरी केरल, उसके बाद कर्नाटक, उसके बाद तमिलनाडु, फिर ये ऊपर की तरफ आ जाता है आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा और फिर पश्चिम बंगाल। इस तरह मतलब इस तरह एक बना हुआ नक्शा दोबारा देख लेते हैं हमें। जैसे जैसे कि ये इसमें ये ऐसे एक भारत का यूं नक्शा बना होता है दक्षिणतम, तो ये यहाँ आ जाता है गुजरात, फिर यहाँ महाराष्ट्र, फिर यहाँ गोवा, फिर यहाँ केरल, फिर यहाँ कर्नाटक, फिर यहाँ नीचे की तरफ तमिलनाडु, फिर यहाँ आंध्र प्रदेश, फिर यहाँ उड़ीसा और फिर यहाँ पश्चिम बंगाल। इस प्रकार नौ राज्य बने हुए हैं। तो ऐसा मुख्य भूमि की तट रेखा है जो कि इकसठ सौ किमी है और उसके बाद द्वीपों को मिलाकर ये कुल हो जाती है सात हज़ार पाँच सौ सोलह, जो कि द्वीप है वो हमारी समुद्र समुद्र के अंदर द्वीप है जिन पर भारत का अधिकार है, उनको मिलाकर सात हज़ार पाँच सौ सोलह मिल जाती है। और गुजरात की तटरेखा सबसे लंबी है और दूसरा स्थान है आंध्र प्रदेश का। गुजरात की सबसे लंबी है और जो नीचे की तरफ आंध्र प्रदेश आता है वो दूसरे स्थान पर है। और एक बात का ध्यान रखें, आंध्र प्रदेश से जो राज्य तेलंगाना अलग हुआ है उसकी तटरेखा नहीं लगती है और गोवा की तटरेखा सबसे छोटी है। अब हम देखते हैं समुद्र तट कौन कौन से है, किस राज्य से कौन सा समुद्र तट का अलग अलग नाम है। जैसे गुजरात का है तो उसको सौराष्ट्र कहते हैं और गोवा और महाराष्ट्र का दोनों को मिलाकर कोंकण कहते हैं और कर्नाटक को कनारा कहते हैं और केरल का जो तट है उसे मालाबार तट कहते हैं, तमिलनाडु का तट को तमिल कोरामंडल तट कहते हैं और आंध्र और आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को मिलाकर उत्तरी सरकार कहते हैं और पश्चिम बंगाल का जो होता है सुंदरबन डेल्टा। तो और पाकिस्तान का एक तट है जो हमारे से भूगोल से नहीं है, लेकिन एक ये भी याद रखने का पाकिस्तान का जो समुद्री तट है उसे मकरान कहते हैं। भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश को सीमा को रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। भारत और पाकिस्तान दोनों की सीमा को रेड क्लिफ कहा जाता है। रेड क्लिफ इसीलिए कहा जाता है कि जिस दिन ये बॉर्डर चिन्हित किया था रेड क्लिफ वकील ना, नाम से किया था, इसीलिए इसका नाम रेड उसके सम्मान में रेड, रेड क्लिफ रख दिया। तथा भारत व सैम की सीमा है जो मैकमोहन लाइन के नाम से जाना जाता है।
अब हम एक देखेंगे भारत के कश्मीर। अब जम्मू कश्मीर दो भागों में ऐसे बट गया है, जिसमें एक भाग हो गया जम्मू कश्मीर का और एक हो गया लद्दाख का। एक बात ये ध्यान देने महत्वपूर्ण है, जो पहले चीन की सीमा जम्मू कश्मीर से लगती थी वो अब नहीं लगती है, क्योंकि इसमें लद्दाख अलग हो जाने के कारण वो सीमा अब लद्दाख से लगती है, ना कि क्योंकि ये सीमा यहाँ से होकर जाती है और जम्मू कश्मीर इधर रह जाता है और लद्दाख को हमारा केंद्र शासित बन गया और जम्मू कश्मीर। और जो पहले हम पढ़ते थे बांग्लादेश के पांच राज्यों की सीमा लगती है और जम्मू कश्मीर की सॉरी चीन से भी पांच राज्यों की सीमा लगती थी, लेकिन अब ये चार राज्यों से और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। दूसरा, जो यहाँ से एक सीमा, ये सीमा बनता है पाकिस्तान से, जो पाकिस्तान से जो ये पाक अधिकृत सीमा है इसे कहेंगे एलओसी। और जो यहाँ से कश्मीर से बन रही थी, इस प्रकार ये कश्मीर से यहाँ से बन रही थी, इसे कहेंगे एलएसी, एलएसी, ठीक है। तो इस प्रकार ये याद किस प्रकार रखेंगे, क्योंकि ये पीओके के सामने जो लाइन बन रही है वो सीओ एलओसी, और जो कश्मीर सी है बाकी वाली एलएसी, जो पीओके के सामने बन रही है वह एलएसी और बाकी वाली एलएसी। जम्मू कश्मीर में भारत पाकिस्तान की अस्थायी सीमा एलओसी और भारत चीन की अस्थायी सीमा जम्मू कश्मीर में एलएसी के नाम से जाना जाता है। आज का इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइबर ज़रूर करें। धन्यवाद।